hello फ्रेंड्स, आज मैं मूंग दाल का बहुत ही टेस्टी, हेल्दी, क्रिस्पी नाश्ता शेयर कर रही हूँ। सबसे बड़ी बात कि आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, जब भी मन में आए बस इसे खाइए चाय के साथ। तो फिर देर किस बात की, चलिए करते हैं फटाफट से स्टार्ट। सबसे पहले एक कप मूंग दाल ले ली है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बिना छिलके वाली मूंग दाल ली है। अब मूंग दाल को हम डालेंगे एक बाउल में और इसे पानी से अच्छे से धुल लेंगे। तो यहाँ मूंग दाल का पानी आप देख सकते हैं कि कितना गंदा नजर आ रहा है। इसे मैंने नल के नीचे ले जाकर दो बार पानी से अच्छे से धुल लिया है। अब मूंग दाल में हम एक्स्ट्रा पानी डालकर इसे चार घंटे के लिए भिगो लेते हैं। तो चार घंटे बाद दाल हमारी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। अब दाल का हम सारा पानी निकाल देते हैं। तो अब दाल में हम डालेंगे एक चौथाई कप सूजी। सूजी आप बारीक या मोटी कोई सी भी ले सकते हैं। सूजी डालने से हमारा नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। अब इस मूंग दाल और सूजी को हम डालेंगे मिक्सी जार में। तो मूंग दाल और सूजी को हमें एकदम फाइन पेस्ट बनाकर रेडी करना है। पहले इसे हम बिना पानी के ही ग्राइंड करेंगे। अगर आपको पानी की ज़रूरत होती है तो आप एक से दो चम्मच इसमें डाल सकते हैं। तो मुझे यहाँ दो चम्मच पानी लगे हैं और यहाँ पर इसका एक फाइन पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। तो अब तैयार मूंग दाल के पेस्ट को एक बड़े बर्तन में हम निकाल लेते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे एक कप गेहूं का आटा, जिसे मैंने अच्छी तरीके से छान लिया है, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होगा। साथ ही डालें थ्री फोर्थ कप मैदा। मैदा डालने से यहाँ नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को हाथों से क्रश करते हुए डालेंगे, जिससे कि नाश्ते में इसकी खुशबू और फ्लेवर अच्छी तरीके से आ सके। साथ ही डालें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और दो चम्मच तेल। तेल डालने से यहाँ नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बनेगा। तो अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। पर इस डो को बनाते समय इस बात का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखें कि इसमें हमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। लास्ट में अगर हमें पानी लगता है तो हम एक से दो चम्मच ही पानी यूज़ करेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करने पर डो काफ़ी हार्ड लग रहा था, तो इसमें मैंने दो चम्मच पानी डाल दिए हैं और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ हमारा एक सॉफ्ट सा डो लग कर रेडी है। तो अब डो को रखेंगे हम साइड में। इधर एक और तैयारी कर लेंगे। उसके लिए बाउल में डालेंगे लगभग तीन चम्मच घी। घी में डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसे आपस में मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसकी जगह मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे घी और कॉर्नफ्लोर का एकदम गाढ़ा सा पेस्ट बनकर रेडी है। तो इधर डो से हम एक रोटी से बड़ी लोई लेकर इस पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करते हुए इसकी यहाँ एक रोटी बेल कर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ एक बहुत ही पतली रोटी बेल कर तैयार कर ली गई है और इस रोटी पर हम कॉर्नफ्लोर और घी के पेस्ट को अच्छी तरीके से स्प्रेड कर देते हैं। यहाँ पेस्ट काफ़ी थिक है तो इसे मैंने हाथों से ही अच्छी तरीके से फैला दिया है। तो फ्रेंड्स, आप सभी से एक बात कहनी है कि आपका दिल से शुक्रिया, क्योंकि मेरी YouTube फैमिली थोड़ी सी बड़ी होकर वन के मेंबर पूरे कर पाई है। ऐसा ही प्यार और सपोर्ट आप हमेशा बनाए रखें।
तो
इधर रोटी पर पेस्ट को हमने अच्छे से लगा दिया है। अब इसके ऊपर मैदा डस्ट कर देंगे, जिससे कि ये सारी लेयर्स अच्छे से इसमें बन पाए। अब रोटी को हम दोनों साइड से इस तरीके से उठाते हुए इसे कवर कर देंगे। अब कवर करे पार्ट पर हम फिर से पेस्ट को लगा देंगे, जिस पर कि पेस्ट लगा हुआ नहीं दिख रहा है। इसे लगाने के बाद इस पर वापस से थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और रोटी के दोनों साइड के कॉर्नर्स को उठाते हुए हाफ फोल्ड कर देंगे और इसे पॉकेट या एनवलप जैसा शेप बनाकर इसे दबाते हुए इस पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करके इसे फिर से बेल लेंगे। फ्रेंड्स, आज हम मूंग दाल की layered mathari बनाकर तैयार करेंगे। ये काफ़ी क्रिस्पी होती है और इसमें बहुत सारी लेयर होती है। ये mathari टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें हमने आटे और मूंग दाल का यूज़ करा है। तो इसे इधर अच्छे से बेल लेने के बाद वापस से हम कॉर्नफ्लोर और घी के पेस्ट को इसके ऊपर अच्छी तरीके से लगा देते हैं। पेस्ट के लगते ही इस पर फिर से हम मैदा डस्ट करेंगे और इसके एक पोर्शन को उठाकर फिर से इसे हम हाफ फोल्ड कर देंगे और दोनों साइड से इस तरीके से कवर कर लेंगे। तो इसे हम अच्छे से हाथों से दबा देंगे और रोटी के ऊपर वापस से हम घी के पेस्ट को लगा लेंगे। ऐसा करने से हमारी mathari काफ़ी लेयर्ड बनती है। इस पर फिर से करेंगे मैदा को डस्ट और दोनों कॉर्नर को उठाते हुए हाफ हाफ फोल्ड कर लेंगे और फिर से एक पॉकेट का शेप बनाकर रेडी कर लेंगे। तो इस पर फिर से करना है हमें मैदे को डस्ट और यहाँ पर इसकी एक पतली सी रोटी बेल कर तैयार कर लेनी है। तो इसे बेल लेने के बाद फिर से हम वही प्रोसेस को रिपीट करेंगे। पहले इस पर पेस्ट को लगाएंगे, फिर इस पर मैदा डस्ट करेंगे, लेकिन इस बार हमें इसे थोड़े डिफरेंट तरीके से फोल्ड करना है। तो यहाँ लगभग एक इंच की चौड़ाई रखते हुए हम एक के ऊपर एक इसे फोल्ड कर लेते हैं और इसे हम दबाते हुए भी जाते हैं ताकि ये लेयर्स अच्छी तरीके से आपस में चिपक जाए। अब इसके ऊपर हम बेलन भी चला लेते हैं, जिससे कि सारी लेयर्स अच्छे से चिपक जाएगी और इसे हल्का सा चौड़ा भी कर लेते हैं। तो इसे बेल लेने के बाद अब हम हाफ इंचेस के इस पर कट लगा लेते हैं। तो जो भी आप mathari का शेप पसंद करते हैं उतनी चौड़ाई का इसे कट कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर mathari में कितनी लेयर्स दिख रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आप बिना झंझट के layered mathari खाना चाहते हैं तो उसका भी मैं एक दूसरा तरीका आपके साथ शेयर कर देती हूँ। इसके लिए एक लोई को लेकर उस पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करते हुए उसकी यहाँ पर एक रोटी बेल लेते हैं। तो इस बेली गई रोटी पर हम कॉर्नफ्लोर और घी के पेस्ट को अच्छी तरीके से फैला देते हैं। तो इस पेस्ट को लगाने के बाद इस पर हम मैदा डस्ट कर लेते हैं। अब रोटी के एक हिस्से से हम इसे गोल गोल फोल्ड करना चालू करते हैं, लेकिन इसे हम हर बार हल्का सा दबा लेते हैं ताकि ये लेयर्स आपस में अच्छी तरीके से चिपकी रहे। तो यहाँ पर इसका एक टाइट रोल बनाकर तैयार करते हैं। अब इस रोल के हम हाफ इंचेस पर कट लगा लेते हैं और इस तरीके से छोटी-छोटी लोइयां बनाकर रेडी कर लेते हैं। अब एक लोई को लेकर कट वाले हिस्से पर हम थोड़ा सा दबा देते हैं और इस पर एक से दो बार बेलन चलाकर इसे हल्का सा बड़ा कर लेते हैं। तो यहाँ हमारी एक लेयर mathari बनकर रेडी है। आप इस तरीके से भी mathari को बना सकते हैं। तो चलिए मठरियों को फटाफट से हम फ्राई भी कर लेते हैं, लेकिन फ्राई करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना है वो भी देख लेते हैं। तो layered mathari को फ्राई करने के लिए तेल हमें मीडियम हॉट ही चाहिए। इस तेल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो मठरियाँ जल्दी से बाहर से लाल हो जाएगी और इनकी सारी लेयर्स अच्छी तरीके से फ्राई नहीं होगी। तो गैस की फ्लेम रहेगी लो पर और जब सारी ही मठरियाँ थोड़ी सी फ्राई होकर ऊपर आ जाती है तभी इसमें हम चम्मच लगाएंगे और इसे टर्न कर देंगे। क्योंकि ये मठरियाँ लेयर वाली है तो इसलिए इसमें हमें बहुत ज़्यादा चम्मच नहीं लगाना है, नहीं तो तेल में ये लेयर खुल सकती है। अब सभी मठरियों को टर्न करने के बाद फिर से इसे लो फ्लेम पर हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई होने देना है। तो इधर हमारी मठरियों में अच्छा सा कलर आ चुका है। तो अब हम मठरियों को निकाल लेंगे तेल से बाहर और इन्हीं सभी बातों का ध्यान रखते हुए हम दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ हमारी दोनों ही प्रकार की मठरियाँ हो चुकी है फ्राई। आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी ज़्यादा लेयर नज़र आ रही है। बेकरी पे जो खारी मिलती है उसी तरीके का टेक्सचर इस mathari में आ जाता है। तो इस mathari को चाहे तो आप चाय के साथ एंजॉय करें या इसे सफ़र में ले जाए। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होती है। चाय के साथ खाने पर खाने वाला बस इसे खाता ही रह जाता है। तो रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो करें इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर।